हेलो गाइस, आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज का तुम लोग का टारगेट है 800 लाइक। चलो देखता हूँ तुम लोग कर पाते हो या फिर नहीं कर पाते हो, ठीक है? तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि वो उस पत्थर को उठा लेता है। सभी लोग की तो हँसी बंद हो जाती है। यहाँ पर टीचर कह रही होती है, सभी लोग मेरी बात ध्यान से सुनो, आज से और अभी से तुम सभी मेरे डिस्पल्स हो, तुम लोग मेरे ऑर्डर्स और रूल्स को फॉलो करोगे ताकि तुम लोग जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी जनरल और किंग लेवल तक पहुँच सको, समझे? अब चलो क्लासरूम में चलते हैं, वहाँ मैं तुम लोग को सारे रूल समझाऊँगी कि कैसे कैसे तुम लोग को स्कूल में व्यवहार करना है। सब लोग इन दोनों को छोड़ के चले जाते हैं। ये लोग अभी भी पनिशमेंट में रहते हैं। एक टीचर इन पे नजर बनाए रखे होते हैं। क्लाउड कह रहा होता है, देखा तुमने, टीचर सी तू मेरी परवाह करती है, उन्होंने मुझे सिर्फ दो घंटे के लिए कहा है, लेकिन तुम्हें तुम्हें पूरे आधे दिन के लिए कहा है। और इधर वो बंदर एक पत्थर से दूसरे पत्थर पे कूद रहा होता है। ये लोग कह रहे होते हैं कि तुम बेवकूफ बंदर कहीं के, चुपचाप नीचे उतर जाओ। तो वो शर्माने लगता है। कह रहे होते हैं बेवकूफ कहीं के, हम लोग तुम्हारी तारीफ नहीं कर रहे हैं जो तुम शर्मा रहे हो। लेकिन यहाँ तो याओ ने एक अलग ही फॉर्मूला निकाल लिया होता है कि पत्थर को हाथ में रखे हुए रहता है, साथ ही साथ अपने ड्रैगन फार्मूला का इस्तेमाल करता है, जिससे ये पहले से दुगनी तेजी के साथ कल्टीवेशन भी कर पा रहा होता है। दो घंटे बाद क्लाउड की तो हालत खराब हो चुकी होती है, लेकिन युवान उसी पोजीशन में खड़ा होता है। क्लाउड कह रहा होता है, क्या तुम परवट हो ब्रो? एक टॉप लेवल युवान वॉरियर की यहाँ पर हालत खराब हो रही है और तुम अभी भी उसी पोजीशन में खड़े हो इतनी देर से। या उसे कहता है, क्या तुम इस पर विश्वास करोगे अगर मैं कहूँ कि मैं एक युवान सोल्जर हूँ? वो कहता है कि नहीं, तुम ऐसे बकवास भरी बातें बिल्कुल भी मत करो, यहाँ मेरी हालत खराब हो रही है, मैं एक पीक लेवल का वॉरियर हूँ, तुम पक्का तुम पक्का जनरल लेवल के होगे। दो घंटे पूरे हो जाने के बाद ये अपने पत्थर को नीचे रख देता और फलाट से जमीन पर गिरते हुए कह रहा होता है, ये तो सीढ़ी चढ़ने से भी ज्यादा मुश्किल काम था, मेरी तो हालत ही खराब हो गई। लेकिन ये अभी भी खड़ा होता और सोच रहा था कि ऐसे खड़े खड़े कल्टीवेशन करने से मेरी स्ट्रेंथ और भी ज़्यादा इंक्रीज हो गई। मुझे स्लाइटली इंप्रूवमेंट तो दिख रहा है कि मैं पहले से ज़्यादा ताकतवर हो गया हूँ, मेरी स्पीड भी बढ़ जाएगी और मेरी ट्रेनिंग की स्पीड भी अब मुझे बढ़ानी है। अब आधा दिन बीत जाने के बाद टीचर उनसे पूछ रहे होते हैं कि बताओ तुम्हें कैसा महसूस हो रहा है। याओ तो कहता है कुछ कुछ भी नहीं, अच्छा महसूस हो रहा है। लेकिन वहां तो वो अभी भी बेहोश पड़ा हुआ था, कह रहा होता है कि मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ, मुझे कोई उठा के ले चलो। ओ सॉरी, ये टीचर नहीं होता है, ये इनका नया वाला दोस्त होता है जिसका नाम चैंग था। ये कह रहा होता है कि चलो मैं तुम्हें ट्रीट देता हूँ क्योंकि तुम लोगों ने बहुत मेहनत की है, और साथ ही साथ टीचर सीतू ने जो हम लोगों को रूल्स बताए हैं मैं तुम लोग को वो रूल्स वापस से समझा दूंगा अच्छे तरीके से। अगले सीन में हमें चैंग ये बताता है कि ये इनके रॉयल स्कूल का सबसे फेमस रेस्टोरेंट है और ये यहाँ का सबसे बड़ा रेस्टोरेंट भी है। यहाँ की सर्विसेज भी बहुत ज़्यादा अच्छी और खाना तो एक नंबर है, जहाँ पर पूरा भीड़ एकदम होता है, सब लोग एकदम पूरा भरा हुआ रहता है। क्लाउड तो खाना देखकर बहुत खुश होता है, बोल रहा होता है ये खाना तो लेकिन बहुत ज़्यादा महंगा लग रहा है। याओ कहता है कि चैंग तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, अगली बार मैं तुम्हें ट्रीट दे दूंगा अगर मुझे मौका मिला तो। चैंग कह रहा होता है अरे नहीं नहीं कोई भी बात नहीं, ये तो बस छोटी सी कीमत है। ये लोग मजे से खाना खा रहे होते हैं और क्लाउड को तो कुछ ज़्यादा ही खाना पसंद आ रहा होता है। लेकिन यहाँ साइड में कुछ बंदे होते हैं जो बहुत गुस्से में होते हैं, वो कह रहे थे कि हमने इतनी मुश्किल से उस मिलेनियम जीनोसाइड को ढूंढा था, लेकिन वो उस फ्लाइंग स्वॉर्ड ने हमसे वो चुरा लिया। दूसरा वाला कह रहा होता है कि अभी अभी वो स्कूल का नया मास्टर है, भले ही उसका रैंक टेंथ हो, लेकिन फिर भी हम लोग उसे नहीं हरा सकते, वो बहुत पावरफुल है। और साथ ही साथ वो इस स्कूल के एल्डर का प्रो डिसिपल था, तो हम लोग उससे ऐसे भी जीत नहीं सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा ताकतवर है। उन तीनों के बीच अपना लंबा सा मुंह अड़ाते हुए क्लाउड कह रहा होता है, ब्रो क्या वो फ्लाइंग स्नो स्वॉर्ड सचमुच पावरफुल है? वो बंदा कहता है कि तुम लोग यहाँ के न्यू डिसिपल्स हो, क्यों? कुछ दिन बाद तुम्हें पता चल जाएगा कि वो कौन है। लेकिन क्लाउड को ये बात जरा भी अच्छी नहीं लगती है, लेकिन वो चाहकर भी उन लोग को नहीं मार सकता है, क्योंकि वो लोग होते हैं जनरल लेवल के। ये कह रहा होता है बस रुक जाओ एक साल और, फिर मैं भी जनरल लेवल पे पहुंच जाऊंगा, तब देखता हूँ कि तुम लोग मुझसे ऐसे बात कर पाते हो या फिर नहीं। चेंग जो होता है वो कह रहा था ये लोग ये लोग युवान जनरल लेवल के हैं, तो इनके पास टैलेंट की तो कोई भी कमी नहीं है। अगले सीन में हम देखते हैं वो लोग खाना खा के बाहर निकल चुके होते हैं और चेंग बता रहा होता है कि यहाँ पर स्ट्रेंथ से ही सब चीज़ डिसाइड होता है, आप कितने ज़्यादा पावरफुल हैं इसी से पता चलता है। लोग आपसे डरेंगे, आप जो भी सवाल पूछेंगे वो लोग उसका तुरंत जवाब दे देंगे, तो हमें जल्द से जल्द ताकतवर बनना पड़ेगा, तब हम लोग उनसे जब ये सवाल पूछे तो वो लोग हमें इसका तुरंत जवाब दे। याओ सोच रहा था चेंग के बारे में कि ये भी जनरल लेवल का ही है, लेकिन फिर भी इसका नेचर बहुत ज़्यादा अच्छा है और मैं तो बस दो महीने से भी कम में प्रैक्टिस कर रहा था, तो मुझे भी और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तभी मैं उसे पकड़ पाऊंगा। वो लोग जब क्लासरूम के पास आते हैं तो वहाँ पर एक बंदा बेच रहा होता है मैगजीन, तो आपको तो पता ही क्लाउड जाके ले लेता है, क्योंकि उस मैगजीन में इंस्ट्रक्शन थे स्कूल के टॉप फाइव ब्यूटीज़ के बारे में। वो देख रहा होता है और बहुत ही ज़्यादा खुश होता है। लेकिन तब तक दो लड़कियां साइड से निकलती है और हंसते हुए जा रही होती है कि देखो इसे भी उसने बेवकूफ़ बना दिया। असल में तुम चाहो तो फ्री में बिलबोर्ड पे लगा हुआ है, जाकर देख सकते हो कि कौन है टॉप फाइव। अब उसे बहुत गुस्सा आ रहा होता है, वो उस बंदे को मारने जा रहा होता है, लेकिन चेंग उसे रोक देता है। लेकिन इधर ये पढ़ रहा होता है। अगले सीन में हमें टीचर को दिखाया जाता है, वो अपने सारे स्टूडेंट्स को ब्रेसलेट देती है और ये कोई नॉर्मल ब्रेसलेट नहीं होते हैं, ये ब्रेसलेट बहुत ज़्यादा भारी होते हैं, कुछ ज़्यादा ही भारी होते हैं। वो इन्हें इसलिए देती है ताकि ये लोग इस क्लाइमेट में ढल सके, इनकी कल्टीवेशन पावर और भी ज़्यादा बढ़ जाए, क्योंकि अगर ऐसे ट्रेनिंग करेंगे तो ये लोग बहुत जल्दी पावरफुल भी बन जाएंगे। लेकिन थोड़ी देर ट्रेनिंग कर लेने के बाद सबकी हालत ख़राब हो चुकी होती है। वो ब्रेसलेट इतने ज़्यादा भारी होते हैं, सब सोच रहे होते हैं ये हमारी मेंटोर नहीं है, ये तो डेविल है, डेविल, ये हमें मारना चाहती है। इधर दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है ये लोग पत्थर उठा रहे होते हैं। तब याओ अपने मेंटोर से पूछता है कि आखिर ऐसा क्यों, वो लोग बस पचास किलो का पत्थर उठा रहे हैं और यहाँ मुझे आप सौ किलो का पत्थर उठाने के लिए दे रही है। वो कहती है कि तुम बस मेरे ऑर्डर्स को फॉलो करते रहो, ठीक है, और यहाँ पर तुम्हें रुकना नहीं है। इसे बहुत गुस्सा आ रहा था और गुस्से गुस्से में ये पत्थर को उठा रहा था और सोच रहा था जिस दिन मैं ताकतवर बन गया ना उस दिन तो तुम्हें मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला हूँ। और टीचर इधर सोच रही होती ये इसका कल्टीवेशन लेवल तो बहुत अच्छा है, मीडियम लेवल युवान वॉरियर जितना, लेकिन ये शेमलेस है, तो मुझे इसे अच्छे तरीके से ट्रेन करना पड़ेगा। अब रात हो चुकी है, तीनों दोस्त बहुत ज़्यादा थक चुके होते हैं, ट्रेनिंग इतनी ज़्यादा इंटेंस जो होती है, लेकिन अब अगली सुबह फिर से वही ट्रेनिंग करना पड़ता है। इधर ये पत्थर को अभी भी उठा रहा होता है, सब लोग इसे ही देख रहे होते हैं क्योंकि ये अकेला ऐसा था जिसमें इतना ज़्यादा जोश भर गया था। अब थोड़ी देर के बाद ये लोग आराम करने लगते हैं, सब लोग आराम से बैठे हुए थे। तब टीचर आती है और बता रही होती है कि तुम लोग को यहाँ पर आए हुए आधा महीना हो चुका है और तुम लोग की ट्रेनिंग बहुत अच्छी चल रही है, कुछ दिनों बाद तुम लोग कल्टीवेशन भी स्टार्ट करने वाले हो। तो ठीक है, तुम लोग लाइब्रेरी जाओ और अपने लिए युवान मार्शल आर्ट की कोई भी किताब उठा लो जो तुम लोग को पसंद आए। वो बुक भी कैटेगरी वाइज होती है, वॉरियर, जनरल या फिर इनकम्प्लीट किंग लेवल। और ये सब तुम लोग की किस्मत पे निर्भर रहेगा कि तुम लोग को कौन सी बुक मिलेगी। सारे लोग बात कर रहे होते हैं जनरल वाली किताब मिल जाए तो मज़ा ही आ जाएगा क्योंकि स्ट्रेंथ डबल हो जाएगी। वो कहते हैं कि ठीक है, सभी लोग तैयार हो तो चलो लाइब्रेरी तक मुझे फॉलो करो। फिर हमें दिखाया जाता है ये लोग लाइब्रेरी में होते हैं। याओ उसे ही देख रहा होता है और सोचता था सी टू चिंग जो डीन की ग्रैंड डॉटर है, स्कूल की सेकंड मोस्ट ब्यूटीफुल वुमेन और यंगेस्ट मेंटोर भी है इस पूरे स्कूल में। इसका कल्टीवेशन लेवल बहुत ज़्यादा हाई है, कम से कम टॉप फाइव युवान जनरल में आती है। ये स्कूल की एक बहुत बड़ी जीनियस है और हीरो लिस्ट में टॉप टेन में आती है। उसके बाद टीचर उन सभी लोगों को बता रही होती है कि मैंने तुम सभी लोगों को सुबह में ही रूल समझा दिए थे, अब मैं तुम लोग को एक बार फिर से रिवाइज कर देती हूँ। वो इन्हें बस ये बता रही होती है कि इनके पास कितने साल बचे हुए हैं, कितने साल में इन लोगों को अपनी अचीवमेंट ले लेनी है और अगर कोई युवान किंग बन जाता है तो वो उसके लिए एक बहुत ही गर्व की बात रहेगी। यहाँ तक कि खुद जो एल्डर्स हैं वो उसे असिस्ट करेंगे, डीन उसे खुद सम्मान देंगे, सिटी मास्टर इंपीरियल के डायनेस्ट इंपीरियल सिटी के <laughs> इंपीरियल सिटी वही जो मास्टर होगा यहाँ का, वो सभी पूरी कोशिश करेंगे कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पावरफुल हो सके। और वही वगैरह वगैरह बाकी सब जो रूल्स होते हैं वही सब बता रही होती है कि ऐसे तीन साल में कर लेना है वो सब। इस तरफ याओ सोच रहा होता है हमारी इंपीरियल डायनेस्टी में तीस से भी ज़्यादा शहर हैं और जो भी शहर है वो बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है और वहाँ के जो सिटी मास्टर है वो बहुत मतलब किंग का एक छोटा सा टुकड़ा होता है ना उतना ही है, लेकिन वो लोग भी ताकतवर रहते हैं। तो अगर ये लोग तीन साल के अंदर अंदर किंग लेवल तक पहुंच जाते हैं तो इन्हें सिटी मास्टर बनने का मौका मिलेगा। आगे टीचर ये बता रही होती है कि अब से ये लोग तीन महीने के लिए ट्रेनिंग के लिए जाएंगे जिसमें इन्हें बीस्ट को मारना सिखाया जाएगा। लेकिन ये काम बहुत ज़्यादा खतरनाक है, अगर इन लोगों ने बीस्ट को नहीं मारा तो इनकी खुद की जान चली जाएगी क्योंकि इसमें इनकी कोई भी मदद नहीं करने वाला। अब ये लोग लाइब्रेरी के पास पहुंच चुके होते हैं जहां लाइब्रेरी के अंदर से ये दद्दू बाहर निकलते हैं और सभी लोग को बता रहे होते हैं कि तुम लोग के पास दो मौके हैं, इन दो मौकों में ही तुम लोग को अपना युवान मार्शल आर्ट चूज कर लेना है और चुपचाप बाहर निकल जाना है, और अगर तुम लोग ऐसा नहीं करते हो तो तुम लोग को बहुत भारी पनिशमेंट मिलने वाली है। और जैसे वो ये बात खत्म करते हैं सभी लोग एकदम घुस जाते हैं अंदर। हमें लाइब्रेरी के अंदर के सीन को दिखाया जाता है जहां पर बहुत सारी बुक्स हवा में फ्लोट कर रही होती है। सभी लोग खुश होते हैं, सब लोग ताकतवर जनरल ही वाली बुक चुनना चाहते हैं। किंग वाला तो बहुत कम होता है, मुश्किल होता है। जनरल वाली बुक को चुनने के चक्कर में बहुत सारे लोग अपने हाथ पर चोट लगा बैठते हैं क्योंकि वो लोग ज़बरदस्ती बुक लेने की कोशिश कर रहे थे, इसलिए ये सब हो जाता है। चैंग आगे बढ़ता है और कह रहा था ये कोई आसान सा मैजिक सर्कल बिल्कुल भी नहीं है, अगर हम लोग इसे फोर्स करेंगे तो हम लोग को चोट पहुंचेगी। हमें आराम से इसके साथ रिदम से रिदम मिलाकर चलना चाहिए। वो हाथ घुसाता है, एक ही बार में बुक बाहर निकाल लेता है। सभी लोग उसे ही देखने लगते हैं, वाह इसने तो कमाल कर दिया। लेकिन ये एक लो लेवल जन, जनरल वाली बुक होती है तो वो उस बुक को फेंक डालता है। हाँ जिसे देखकर सब लोग कह रहे होते हैं ये क्या कर दिया। ये तुरंत ही दूसरे बुक को निकाल लेता है और ये बुक उसे अच्छी लग रही होती है, ये पहले से पावरफुल बुक होती है। तभी पीछे से कोई उससे बुक चुराने के लिए आता है, लेकिन वो उसके हाथ को पकड़ लेता है और फिर देता है खाने पीने के लिए बहुत अच्छा से, हड्डी भी तोड़ डालता है उसका। फिर वो अपने दोस्तों के पास आता कह रहा होता है कि अब तुम लोगों की बारी है, अपने दिल से चुनना जो भी बुक तुम लोगों को चुनना चाहिए। याओ कह रहा होता है कि जरा संभल के रहना, इस बार फिर से कहीं हम लोग का सामान चोरी ना हो जाए। अब याओ की बारी होती है कि वो कौन सा बुक चुनने वाला है। यहाँ पर इतनी सारी बुक होती है और इनके पास मौके सिर्फ दो होंगे। अगर एक लो लेवल की बुक निकल गई तो बहुत कमज़ोर हो जाएगा, लेकिन अगर ताकतवर बुक निकल गई तो ताकतवर बन जाएगा। तो दोस्तों आज का हमारा ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म होता है। वीडियो को शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।